आज के खबरनामा के प्रायोजक हैं Shri Krishna group of institutions Ahmednagar Sitapur. सह प्रायोजक JPS Bajaj, station road Sitapur, study well public school Sitapur.
नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं पंकज सिंह गौर।
और मैं सत्या सिंह।
सीतापुर की सुर्खियों वाले खबरनामे का आगाज दिन भर की बड़ी खबरों के साथ। खैराबाद में बनेगी पहली महिला हेल्प डेस्क, रखी गई नींव। सदना में खूंखार तेंदुए को पकड़ने के लिए हाथी बुलाने की तैयारी। हर गांव में जेल भेजे गए बीडीसी हत्याकांड के मुख्य आरोपी। बिस्वा में कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने eye India से की बात, विपक्ष पर साधा निशाना। एआरटीओ दफ्तर में ठप होगा काम, सभी गाड़ियों पर एचएसआरपी नंबर प्लेट हुई अनिवार्य। नवरात्र के दूसरे दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा की गई। श्रद्धालुओं ने दूध, दही, घी, इत्र व शहद का पंचामृत बनाकर भोग लगाया। नैमिष के मां ललिता देवी मंदिर के साथ ही मां संकटा देवी मंदिर, महमूदाबाद, सोनासरी देवी, रेउसा व शहर के दुर्गा मंदिर आलमनगर में श्रद्धालुओं ने माथा टेका।
इस बार गन्ना सप्लाई टोकन की हार्ड कॉपी नहीं मिलेगी। मोबाइल पर मिले एसएमएस पर ही तौल करानी होगी। हालांकि यह व्यवस्था सीतापुर में काफी पहले से चल रही थी। अब की पेराई सत्र में हार्ड कॉपी को पूरी तरह हटाने का काम किया गया है। विभाग डिजिटल इंडिया पेपरलेस लाइफ के तौर पर देख रहा है।
स्कूल खुलने के एक दिन पहले जिले में कोरोना के ग्राफ में उछाल आ गई है। पिछले कई दिन बाद सीतापुर में रविवार को 46 कोरोना के मरीज मिले हैं। जिला कारागार पर एक बार फिर कोरोना ने अटैक कर दिया है। यहां 9 मरीज मिलने से हड़कंप मच गया है। विजय लक्ष्मी नगर में तीन, सदर बाजार, मुंशीगंज व हुसैनगंज में दो दो और Mirdahi Tola, CMO office, officer colony व हरदोई चुंगी में एक एक मरीज की पहचान की गई है। खैराबाद में छः, मछरेटा में चार, महमूदाबाद, महोली, मिश्रिक व सिधौली में दो दो और हरगांव व सकरन में एक एक केस मिला है।
जिले में कोरोना ग्राफ 4000 के पार पहुंच गया है। वहीं रविवार को 46 केस मिलने से एक बार फिर दहशत का माहौल बन गया है। उधर सोमवार से कक्षा 9 से 12 तक विद्यार्थियों के लिए स्कूल भी खुलने जा रहे हैं। अभिभावक सरकारी स्कूल खोलने के निर्णय को उचित नहीं ठहरा रहे हैं। ऐसे में विद्यालयों में ज्यादा बच्चे पहुंचेंगे, इसकी उम्मीद कम ही दिख रही है।
तेंदुए की हिंसक वारदात के बाद सदना क्षेत्र के सैकड़ा भर गांव के लोगों की नींद उजड़ गई है। ग्रामीण खेत व हाट बाजार जाने से डर रहे हैं। हालांकि वन विभाग जगदीशपुर में पिंजरा लगाकर तेंदुए को कैद करने की कोशिश कर रहा है। रेंजर प्रदीप अवस्थी ने बताया कि इर्द गिर्द के गांव में कॉम्बिंग की जा रही है। बता दें, शनिवार को जगदीशपुर गांव में 45 वर्षीय मुर्तजा अली को तेंदुए ने हमला करके मार डाला था। एसडीओ एके मिश्रा ने बताया कि हाथियों को मंगाए जाने की भी कार्रवाई शुरू कर दी गई है।
मछरेहटा पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। क्षेत्र के बनियामऊ गांव की हजाराबाग में शस्त्र फैक्ट्री पकड़ी गई है। थाना अध्यक्ष ओपी तिवारी ने बताया कि जगन्नाथ व रामचंद्र पकड़े गए हैं और 315 व 312 बोर के 15 असलाह के साथ ही कारतूस बरामद की गई है। एसओ ने बताया कि फैक्ट्री से लखनऊ, हरदोई व लखीमपुर को असलाह सप्लाई होती थी। छापामार टीम में हेड कांस्टेबल श्याम कुमार व गोविंद सिंह, सिपाही दिनेश कुमार, रोहिताश, संजय यादव, राघवेंद्र, जितेंद्र यादव, नेहा कुशवाहा आदि शामिल रहीं।
इन दिनों जनसमस्या दिखते ही सीतापुर सांसद राजेश वर्मा के कलम का कैप हट जाता है और संबंधित मंत्री को पत्र लिख देते हैं। सोमवार को उन्होंने तंबौर में बस अड्डा बनवाने के लिए परिवहन मंत्री को पत्र लिखा है। हालिया व महमूदाबाद रामपुर मथुरा मार्ग के शारदा नहर पर दूसरा पुल बनवाने के लिए भी पत्र लिख चुके हैं। सांसद के पत्रों पर अमल कब होगा, इसका क्षेत्र की जनता को बेसब्री से इंतजार है। बता दें, तंबौर परिवहन के लिहाज से महत्वपूर्ण कस्बा है। यहां से जिला मुख्यालय के साथ ही लखीमपुर व बहराइच रोजाना सैकड़ों यात्री यात्रा करते हैं।
मिश्रिख की ग्राम पंचायत रन्नूपुर की बदहाली पर आंसू बहा रही है। रास्ते कीचड़ युक्त हैं, नालियां बजबजा रही हैं, गांव में गंदगी का अंबार है, सफाई कर्मी के दर्शन नहीं होते हैं। ग्राम पंचायत की अव्यवस्थाओं से ग्रामीण आक्रोशित हैं। ग्रामीण मनीष, आनंद सागर, मीरा देवी आदि ने बताया कि प्रधान जय देवी व सेक्रेटरी सोमपाल विकास कार्यों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं।
बिस्वा कस्बे के मगरहिया बाजार में श्यामू के मकान में खाना बनाते समय गैस सिलेंडर में आग लग गई। लपटों में लाखों रुपए की गृहस्थी जलकर खाक हो गई। कड़ी मशक्कत के बाद फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया। गनीमत रही सिलेंडर फटने से बच गया, नहीं तो हालात और खराब हो जाते।
शहर से सटे कनवाखेड़ा में शनिवार तकरीब रात सात बजे बखेड़ा खड़ा हो गया। एसडीएम सदर अमित भट्ट की ओर से मंदिर जीर्णोद्धार रुकवाने से ग्रामीण आक्रोशित हो गए। प्रधान हाजी रिजवान की अगुवाई में एकत्र ग्रामीणों ने मिश्रिक विधायक रामकृष्ण भार्गव व उनके बड़े बेटे अजय भार्गव पर निर्माण कार्य रुकवाए जाने का आरोप लगाया। एसडीएम ने मंगलवार को तहसील दिवस में ग्रामीणों को बुलाया है।
धान तौल को लेकर महोली के नेरी क्रय केंद्र पर चल रहा किसान यूनियन राष्ट्र शक्ति का धरना खत्म हो गया है। रविवार सुबह तहसील महोली व मार्केटिंग इंस्पेक्टर मनोरंजन चौबे ने केंद्र पर पहुंचकर तौल शुरू कराई। इससे खुश होकर किसानों ने धरना खत्म कर दिया।
रेउसा थाना के बिस्वा मार्ग पर मोटरसाइकिल से गिरने से 45 वर्षीय फूल देवी की मौत हो गई। वह नंदोई रामचंद्र के साथ सीतापुर जा रही थी। रास्ते में वह मोटरसाइकिल से गिर गई। एंबुलेंस से उन्हें सीएचसी रेउसा ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने फूल देवी को मृत घोषित कर दिया।
लहरपुर की ग्राम सभा दारानगर के प्रधान व समर्थकों पर मारपीट का आरोप लगा है। विजय कुमार व संगम ने तहरीर देकर बताया कि अकबरपुर बाजार से दारानगर आते समय वेंकटेश्वर बाबा मंदिर के निकट शनिवार शाम करीब पाँच बजे प्रधान सर्वजीत, उनके बेटे पुनीत और शरीफ हसन व आबिद अली ने गालियां देते हुए धारदार हथियार से प्रहार कर दिया। विवाद में विजय व संगम घायल हो गए, जिनका इलाज सीएचसी लहरपुर में चल रहा है। कोतवाल ने बताया, प्रधान व उनके समर्थकों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
महोली कस्बे में रविवार को एक बड़ा हादसा टल गया। दरअसल एक व्यक्ति कूड़ा जला रहा था। इसी बीच मुराउन टोला स्थित तालाब के किनारे झाड़ियों में आग लग गई। देखते ही देखते आग बड़े क्षेत्र में फैल गई। मोहल्ले में हाहाकार मच गया। किसी तरह स्थानीय लोगों और फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया।
रेउसा थाना के अमलोरा गांव की पुलिया पर दो बाइक टकरा गईं। इसरार, सुफियान व दिलीप कुमार घायल हो गए। घायलों को सीएचसी रेउसा ले जाया गया। गंभीर हालत के चलते सुफियान व दिलीप को ट्रामा सेंटर रेफर कर दिया गया।
तालगांव पुलिस ने भारत पेट्रोल पंप पारा के निकट चोरी की होंडा कार पकड़ी है। कार में विकास, नंदकिशोर गौतम व अनुपम पांडे सवार थे। कोतवाल अजय कुमार यादव ने बताया कि गाड़ी लखनऊ की है।
मिशन शक्ति अभियान के तहत थानगांव थाने में दो टीम बनाई गई हैं। रविवार को थानाध्यक्ष की अगुवाई में चांदपुर गांव में जागरूकता अभियान चलाया गया। दूसरी टीम में एसआई जीवन चंद जोशी के नेतृत्व में अंगरासी में जागरूकता अभियान चलाया। उधर मिश्रिख कोतवाली में सीओ महेंद्र प्रताप सिंह ने महिलाओं को सुरक्षा के टिप्स दिए। कोतवाल मनोज कुमार यादव, शक्ति मोबाइल टीम प्रभारी अजय सिंह, रोहित दुबे, क्राइम इंस्पेक्टर राजेश कुमार, कुलदीप साक्षी आदि मौजूद थीं।
एएनडी टीचर ट्रेनिंग कॉलेज में शनिवार से बीएड व एमडी की परीक्षाएं शुरू हो गई हैं। यहां सीतापुर शिक्षा संस्थान व धोंधी महाविद्यालय के विद्यार्थी परीक्षा दे रहे हैं। प्राचार्य डॉक्टर प्रणीता सिंह, सहायक केंद्र अध्यक्ष doctor Sunil Kumar, doctor Deepa Awasthi, doctor Nitin Kumar Pandey, Alok Sinha, Vinay Pandey, Ujjwala Vaishya, Surabhi व राजकीर्ति रस्तोगी की देखरेख में परीक्षा हो रही है।
वीडीसी संतोष सिंह हत्याकांड के दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। थाना प्रभारी निरीक्षक विनोद कुमार मिश्र ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर कल्लापुर तिराहे से दबिश देकर जसविंदर सिंह रामस्वरूप को पकड़ लिया गया है। इस वारदात में मृतक के भाई की तहरीर पर चार लोगों पर नामजद एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इनमें से दो आरोपी अभी भी फरार हैं। यह हत्या अवैध संबंधों के चलते अंजाम दी गई थी।
रामकोट पुलिस ने भूप राम धर्मेश्वर प्रसाद डिग्री कॉलेज मोहद्दीनपुर में मिशन शक्ति अभियान चलाया। SO Sanjeet Kumar Sonkar, anti Romeo प्रभारी दीपक पांडे, महिला आरक्षी स्वाति पांडे, करुणा रानी पांडे व राखी देवी ने छात्राओं को जागरूक किया। संयोजन कॉलेज के प्रबंधक कौशल किशोर वर्मा ने किया। कवयित्री मालती देवी ने बेटियों की सुरक्षा, स्वावलंबन, प्रतिभा निखार व संकल्प शक्ति से केंद्रित कविता सुनाई।
नगर पंचायत तंबौर में मिशन शक्ति अभियान के तहत अच्छा कार्य करने वाली महिलाओं को सम्मानित किया गया। नगर पंचायत अध्यक्षा शहनाज बेग ने सफाई कर्मी तारा, कुसुमा, छुटकी समेत दर्जन भर महिलाओं को प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया।
मिश्रिख के देवगवा पावर हाउस में जेई उमाकांत त्यागी के नेतृत्व में वसूली कैंप लगाया गया। टीम ने कुतुब नगर में चेकिंग अभियान भी चलाया। घर घर जाकर बिल जमा कराए गए। अभियान में टेक्नीशियन मुकेश, नरेंद्र पाल, राममिलन सिंह, पुरुषोत्तम, खलील खान, रामनिवास, आदित्य तिवारी आदि शामिल रहे।
सिधौली के मोहल्ला गांधीनगर के शिवांश ने नीट परीक्षा में आठ हजार पाँच सौ तिरसठवीं रैंक हासिल करके राष्ट्रीय स्तर पर जिले का नाम रोशन किया है। पूर्व विधायक मनीष रावत ने शिवांश के घर पहुंचकर उन्हें बधाई दी। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
आप देखते रहिए eye India.
राष्ट्रीय परशुराम परिषद की एक बैठक शास्त्री नगर मोहल्ले में हुई। इसमें राज्य मंत्री पंडित सुनील भराला का जन्मदिन जनपद स्तर पर मनाने का निर्णय लिया गया। सुमित वाजपेयी को जिला मीडिया प्रभारी नियुक्त किया गया। विमलेश कुमार वाजपेयी विधि सलाहकार बने। बैठक में जिला अध्यक्ष पंडित महानंद वाजपेयी, महासचिव ऐश्वर्य मिश्र, संगठन मंत्री अनुपम पांडे आदि मौजूद थे।
सिधौली के मोहल्ला बाजार में नवरात्र की धूम रही। यहाँ संत अनिल शास्त्री ने मां ब्रह्मचारिणी का पूजन किया। पंकज अवस्थी, गुड्डू शर्मा, शिवकांत शुक्ल, संजय शुक्ल, गांधी शर्मा, हरिओम शुक्ल, अवधेश मिश्रा, मोहन मिश्र आदि मौजूद रहे।
जिला कांग्रेस कमेटी ने जिला कार्यालय पर सम्मान समारोह का आयोजन किया। जिला अध्यक्ष उत्कर्ष अवस्थी ने राजीव गांधी द्वितीय सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता के विजेताओं को पुरस्कार दिया। राज कश्यप को प्रथम पुरस्कार के तौर पर लैपटॉप दिया गया। कार्यक्रम में पूर्व केंद्रीय मंत्री रामलाल राही, पूर्व विधायक हरीश वाजपेयी, सुरेश गुप्ता, शिशिर वाजपेयी, मंजरी राही, चोक्ष विभु अवस्थी, अमित मिश्र, श्री शुक्ला, अभिषेक त्रिपाठी आदि मौजूद थे।
पिसावा कस्बे के बाबू सिंह इंटर कॉलेज के समीप चल रही रामलीला के दूसरे दिन शनिवार रामलीला में रावण अत्याचार का मंचन किया गया। परिसर जय श्री राम के नारों से गूंज उठा। डॉक्टर देवेश कुमार सिंह, गौरव सिंह, प्रधान प्रमोद सिंह, अजीत सिंह, इंद्रशेखर सिंह आदि ने मंचन का आनंद लिया।
सीएससी लहरपुर में मिशन शक्ति के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें किशोरियों को सेहत को बेहतर बनाए रखने की जानकारी दी गई। चिकित्सकों ने स्वच्छता को सेहत के लिए रामबाण बताया। इस मौके पर doctor Rashid Ali, doctor Saroj Lata, doctor Talat Jahan, doctor Khushnood Alam, CHO Lakshmi, Oscar Shukla, Anjali, Ruby Kishore, counsellor Savita Dikshit, BDM Gaurav Saxena, Manoj Verma आदि मौजूद थे।
लहरपुर कोतवाली में भी मिशन शक्ति अभियान चलाया गया। केसरीगंज स्थित देवी मां मंदिर प्रांगण में महिला सशक्तिकरण गोष्ठी का आयोजन किया गया। कोतवाल ओपी राय ने महिलाओं को अधिकारों के प्रति जागरूक किया और सुरक्षा के टिप्स दिए। गोष्ठी में गरुड़ध्वज वाजपेयी, पूर्व जिला पंचायत सदस्य मनोज गुप्ता आदि ने भी विचार रखे।
खैराबाद के जूनियर अशरफपुर में महिला सुरक्षा कार्यक्रम आयोजित किया गया। सीओ सिटी पीयूष सिंह, प्रभारी निरीक्षक खैराबाद धर्म प्रकाश शुक्ला आदि ने महिलाओं को जागरूक किया। इसी तरह पिसावा जूनियर बरगावा में कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस मौके पर कोतवाल कुंवर बहादुर, एसआई हरिप्रकाश सिंह, महिला कांस्टेबल अंतिमा यादव, ज्योति, जंग बहादुर सिंह, सूर्य प्रताप सिंह, नरेश कुमार, प्रधान आनंद कुमार अवस्थी, सुशीला गौतम आदि मौजूद रहीं।
कमलापुर पुलिस ने पचासी लीटर कच्ची शराब बरामद की है। प्रभारी निरीक्षक राम नरेश यादव ने लक्ष्मी, मायाराम व कपिल पर आबकारी अधिनियम के तहत कार्रवाई की है।
सिधौली की हरियाली बाजार में करनी सेना की बैठक हुई। इसमें संगठन के विस्तार पर मंथन किया गया। प्रदेश अध्यक्ष संदीप सिंह, वरिष्ठ उपाध्यक्ष ध्रुव कुमार सिंह, जिला अध्यक्ष सत्यप्रकाश सिंह, जिला संरक्षक राघवेंद्र सिंह, शिवेंद्र सिंह, मनोज सिंह, अजीत सिंह, सुनीत सिंह, राघवेंद्र सिंह आदि मौजूद थे।
राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन के जिला अध्यक्ष हाजी रिजवान ने संगठन का विस्तार कर दिया है। रामसेवक यादव को ब्लॉक उपाध्यक्ष एलिया, सलीम सिद्दीकी को विधानसभा क्षेत्र अध्यक्ष सीतापुर, सुंदरलाल यादव को ग्राम अध्यक्ष पिपरी, मोहम्मद मोइद को नगर सचिव, मोहम्मद हस्सान रजा को नगर उपाध्यक्ष, कफील खान को ब्लॉक अध्यक्ष खैराबाद व धर्मेंद्र यादव को ग्राम अध्यक्ष रसौरा मनोनीत किया है। वकार अंसारी, मुनीस गाजी, नदीम गाजी, तरवेज आदि ने हर्ष व्यक्त किया है।
प्रदेश सरकार के खादी एवं रेशम उद्योग मंत्री सिद्धार्थ नाथ सिंह रविवार को बिस्वा आए। पत्थर शिवाला स्थित आवास पहुंचे और स्थानीय लोगों से मिलकर हालचाल लिया। इस दौरान उन्होंने कृषि बिल पर विपक्षी दलों पर निशाना साधा। इस मौके पर शरद चौधरी, नगर पालिका अध्यक्ष प्रतिनिधि राजकुमार जैन, वेदरत्न मिश्र, भाजपा नगर अध्यक्ष पीयूष मौर्य, रोहित नाथ सिंह, नवदीप गुप्ता, राजू अग्रवाल आदि मौजूद थे।
कसमंडा के ग्राम पंचायत पतारा कला में मिशन शक्ति के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें नोडल अधिकारी विशेष सचिव सहकारिता संदीप कौर ने हिस्सा लिया। उन्होंने ग्रामीण महिलाओं को लिंग भेद से ऊपर उठकर सोचने के लिए जागरूक किया। इसके लिए उन्होंने नवरात्र के महत्व को भी समझाया। सीडीओ संदीप कुमार, डीसी मनरेगा सुशील कुमार श्रीवास्तव, जिला समन्वयक बालिका शैलेश गुप्ता, बीडीओ काजल, खंड शिक्षा अधिकारी सुशील सिंह, ग्राम पंचायत अधिकारी हरिओम श्रीवास्तव, आशुतोष पांडे, ग्राम प्रधान उषा देवी आदि मौजूद रहीं। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
आप देखते रहिए eye India.
Excitement like never before. The world's favorite Indian.
हरगांव कस्बे के उदनापुर में शिविर लगाकर एक सौ तिरपन लोगों की कोविड की जांच की गई। सैंपल जांच के लिए प्रयोगशाला भेज दिए गए हैं। जांच टीम में डॉक्टर शिवम गुप्ता, आदित्य पांडे, दिव्या मिश्रा, सुधीर भार्गव, हिमांशु अवस्थी व रजनीश शामिल रहे।
मिश्रिख कोतवाली क्षेत्र के निकट करमशेपुर हरदोई सीतापुर राजमार्ग पर दो बाइक आमने सामने टकरा गईं। हादसे में 25 वर्षीय अंकित की मौके पर मौत हो गई। घायल राजकुमार व शरीफ को सीएचसी में भर्ती कराया गया है।
मिश्रिख विद्युत उपखंड अधिकारी ज्ञानेश कुमार के नेतृत्व में विद्युत समस्याओं के समाधान और बकाया बिल वसूली के लिए किशुनपुर में विद्युत कैंप लगाया गया। इसमें पच्चीस हजार रुपए की वसूली की गई। तीन नए मीटर लगाए गए। कैंप में जेई अमरीश कुमार, पुष्पेंद्र कुमार, सुरेंद्र कुमार पाल आदि ने हिस्सा लिया।
सीतापुर राइस मिलर्स एसोसिएशन की बैठक शहर के एक होटल में हुई। एसोसिएशन के अध्यक्ष विजय बंसल ने बताया कि धान में रिकवरी कम निकल रही है, ऐसे में राइस मिलर्स को घाटा हो रहा है। इस समस्या से सरकार को अवगत कराया गया है।
पुलिस अधीक्षक आरपी सिंह ने जिले की कानून व्यवस्था में सुधार लाने हेतु अटरिया थाना प्रभारी को बदल दिया है। पूर्व थाना अध्यक्ष करुणेश सिंह के छुट्टी पर होने के चलते उनके स्थान पर रामकोट थाना प्रभारी ब्रजेश कुमार राय को जिम्मेदारी दे दी गई है।
नगर पालिका परिषद महमूदाबाद में महिलाओं की समस्याओं के त्वरित समाधान के लिए महिला हेल्प डेस्क का शुभारंभ किया गया। एसडीएम पीएल मौर्य ने फीता काटकर हेल्प डेस्क का उद्घाटन किया। एसडीएम पीएल मौर्य ने बताया कि हेल्प डेस्क से 24 घंटे के अंदर महिलाओं की समस्याओं का निस्तारण किया जाएगा। ईओ शैलेंद्र दुबे ने बताया कि नगर पालिका में महिला हेल्प डेस्क पूरी तत्परता से काम करेगी।
अटरिया थाने के नीलगांव मोड़ पर पिकअप में अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी। हादसे में पिकअप सवार चार मजदूर घायल हो गए। गंभीर रूप से घायल 19 वर्षीय अमित को ट्रामा सेंटर रेफर कर दिया गया है। सुरेश सहित तीन का इलाज सीएचसी इटौंजा में चल रहा है।
थाना सदरपुर के सरैया बाजार में थाना अध्यक्ष संजीव यादव ने शक्ति अभियान के तहत गोष्ठी का आयोजन किया। इस दौरान महिलाओं को जागरूक किया गया और सुरक्षा के टिप्स दिए गए।
रेवसा कस्बे में राष्ट्र उदय पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बलिया कांड के विरोध में पैदल मार्च निकाला। मार्च बहराइच रोड स्थित बड़ी पुलिया से प्रारंभ होकर ब्लॉक थाना गेट होते हुए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र तक निकाला गया। मार्च में जिला प्रभारी डॉक्टर आशीष प्रताप सिंह, अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ विधानसभा अध्यक्ष वशी बेग आदि मौजूद थे।
बिस्वा के सेंट जेवियर्स स्कूल में नारी सुरक्षा व उन्हें आत्मनिर्भर बनने के तरीके पर चर्चा हुई, जिसको संबोधित करते हुए पुलिस क्षेत्राधिकारी सुशील कुमार सिंह ने महिलाओं को सुरक्षा, सम्मान, स्वावलंबन के प्रति जागरूक रहने पर बल दिया। इस मौके पर प्रभारी निरीक्षक इंद्रजीत सिंह चौहान, प्रधानाचार्य शालिनी मोजेज, अमर मेहरोत्रा, एजाज अली, डॉक्टर सविता मिश्रा, आरती मिश्रा, यशी मिश्रा, संजय सिंह आदि मौजूद रहे।
हरगांव थाने के लहरपुर मार्ग पर कोरैया उदनापुर के निकट मोटरसाइकिल सवार को कार ने टक्कर मार दी। हादसे में मोटरसाइकिल सवार सतीश पांडे की मौत हो गई। पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी है।
खैराबाद थाने में जिले की पहली महिला हेल्प डेस्क बनेगी। रविवार को खैराबाद थाने में जगह को चिन्हित करते हुए एएसपी उत्तरी doctor Rajiv Dixit, CO city Piyush Singh ने नींव खुदवाने का काम भी शुरू कर दिया। महिला हेल्प डेस्क का उद्घाटन आईजी, डीआईजी स्तर के अफसरों द्वारा किया जाएगा।
सभी गाड़ियों पर हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट अनिवार्य होने के बाद एआरटीओ दफ्तर में काम ठप होना तय है। सोमवार से बिना एचएसआरपी नंबर वाले वाहनों का कोई भी काम नहीं किया जाएगा। एआरटीओ प्रशासन प्रवीण कुमार सिंह ने जिले भर के डीलरों के साथ बैठक कर समय से नंबर प्लेट उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। बता दें कि सीतापुर में चार लाख से ज्यादा वाहन दर्ज हैं, जिनमें मोटरसाइकिल, कार, ट्रक, बस आदि शामिल हैं।
एडीएम कोर्ट से अक्टूबर माह में नौ अपराधियों को जिला बदर किया गया है, जिनमें खैराबाद के मान सिंह उर्फ गोलू, रामदीन पुत्र मुरली, शत्रुघ्न पुत्र रामदीन, बिस्वा के गोरा पुत्र रामस्वरूप, मुनीस पुत्र रमेश, महमूदाबाद के छोटे उर्फ आशुतोष, थानगांव के संजय पुत्र मनोहर, रामपुर मथुरा के हाकिम पुत्र हिब्बा, तालगांव के वसीम पुत्र मंसूर शामिल हैं।
बिस्वा के जफराबाद में बने मिनी आईटीआई के भवन में कौशल प्रशिक्षण केंद्र का संचालन किया जाएगा। इस बाबत खंड विकास अधिकारी ने प्राचार्य को पत्र भेजा है।
प्रदेश में बढ़े अपराधों को लेकर सोमवार को प्रदेश इकाई के आह्वान पर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा जिलाधिकारी के माध्यम से राज्यपाल को ज्ञापन सौंपा जाएगा। ज्ञापन में सीतापुर में हुई घटनाओं का ब्यौरा भी दर्ज होगा। यह था आज का खबरनामा। देखते रहिए eye india.
हमें दीजिए इजाजत। शुभ रात्रि, शब खैर। आज के खबरनामा के प्रायोजक थे Shri Krishna group of institutions, Ahmednagar Sitapur. सह प्रायोजक JPS Bajaj, station road Sitapur, study well public school Sitapur.